तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि शार्दा उनिवर्सिटी में एक कल रात से रूमर फैल रहा है पता नहीं है सच्छा है कि नहीं है मैंने खुझ जागे तो चेक नहीं किया तो बस फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूं कुछ लोग कह रहे हैं कि किसी को ब्लॉक 4 में क कोई कह रहा है कि किसी को लॉक का कोई स्टूइंट है उसको करोना वाइरस हो गया है और वह शार्द होस्पिटल के इंक्यूबेशन सेल में बैठा है यह बहुत ही सिंसिटिव टॉपिक है और अगर ऐसा कुछ हुआ होता तो कॉलेज बंद हो गया होता सैनिटाइज हो रहा होता होता गवर्मेंट बहुत ही स्टिक्ली ले रही है इसको हमारे इंडियन गवर्मेंट तो आपको पताओ ना चाहिए यह चीज तो यार बिलीव मत करो ऐसी चीज़ को और शेयर मत करो यार वाट्साइब के स्टेरस मत लगाओ बट एनिवेस प्रिकॉशन सार्वेस मेरे बाल उड़ते रहें तो गाइस कोई साभी हैंड सैनिटाइजर यूज कर सकते जिसमें 70% अलकोहल होता है तो उससे थोड़ा बहुत काम हो जाएगा बट आइवड सजिस्किया तुम लोग हाथ होते रहो हमेशा और एक वो आता था ना क्या कहते उसे पेपर सोप तो आ यार एनिवेश दिली नवडा मेट्रो सेशन से यार थोड़ा बचके रहना कहीं चुना उना मत यार प्लीज सीरियसली ले लो यार इसको नहीं तो यार कॉंसेट्वेंसेस और वेरी रमाटिक एस्पेशली कॉलेज के स्टूडेंस के लिए हातों में हाथ डालने का टाइम प्लीज और चीज जो मैं कहना चाहता हूं यार 9 और 10 को होली है होली मत खेलो यार आज इस साल स्किप कर दो कंटामिनेशन फैल रहा है पानी बानी डाल दो किसी पर साथ में कुछ भी आज आ सकता है सो प्लीज अगर आप अपने घर जा रहे हो मुझे पता है की मेरी तरफ से आपको बहुत ज्यादा सुख कामना है आई होप आप लोग एंजॉय करो अपने फैमिली के साथ मिठाई- और यार खाना पीन अच्छा करो और अगर शार्दा में ऐसा कुछ फैलेगा यार आपको पास नोटिस आजाएगा यार खुदी-खुद डिसाइड कर रहे हम नहीं जाएंगे कॉलेज कॉलेज में फैल गया वाइरस इसी के साथ गाइस स्टे सेफ से हल्दी स्टे अवे फ् चुटिया एंजोई करना गाइस चुटियों के बाद मिलते हैं लाइक और सब्सक्राइब पीस